इन्फोसिस ने हाल ही में कई ट्रेनर को टर्मिनेट कर दिया। लोग कह रहे हैं कि ये परफॉर्मेंस बेस्ड टर्मिनेशन था। कंपनी का कहना है कि जिन ट्रेनीज ने असेसमेंट टेस्ट पास नहीं किया और जो कोडिंग स्किल्स के अंदर अच्छे नहीं थे, उनको हमने टर्मिनेट किया है। इन्फोसिस हर साल हजारों फ्रेशर को जॉब देता है, लेकिन इस बार इन्फोसिस ने अच्छा नहीं किया ट्रेनी के साथ। अब वो जो ट्रेनी है उनकी हम बाद में बात करेंगे, पहले हम समझ लेते हैं कि जो इन्फोसिस का हायरिंग सिस्टम होता है वो कैसे होता है, किस तरह से इन्फोसिस अपने एम्प्लॉय को हायर करता है। तो Infosys on campus and off campus दोनों तरह से हायर करता है। एंड इन्फोसिस के अंदर किस तरह से हायरिंग होती है, पहला तो इसका होता है इन्फी टीक्यू एग्जाम, जिसके अंदर कोडिंग प्लस टेक्निकल्स राउंड होते हैं। इसके अलावा अगर आप दूसरे तरीके से जाते हैं जैसे कि हैक विथ इन्फी, यानी कि एक कोडिंग कंटेस्ट होता है जिसके अंदर अगर आप टॉप परफॉर्मेंस होते हो, जिसमें आप अच्छा परफॉर्म करते हो, तो आपको वहाँ से हायर कर लिया जाता है। एंड थर्ड है इसका डायरेक्ट इंटरव्यू, अगर आप किसी रेफरल के थ्रू जाते हो तो आप डायरेक्ट शॉर्टलिस्ट हो जाते हो। तो ये तीन तरीके से इन्फोसिस हायर करता है, कोडिंग प्लस टेक्निकल, कंटेस्ट या तो फिर डायरेक्ट रेफरल। अब बात करते हैं ट्रेनिंग सिस्टम की। ये बेसिकली ट्रेनिंग सिस्टम का झोल गया है। सभी नए ट्रेनर जो इन्फोसिस के अंदर सेलेक्ट होते हैं उनको एक ट्रेनिंग दी जाती है इन्फोसिस की तरफ से। एंड वो जो ट्रेनिंग होती है वो मसूरी कैंपस में होती है या ऑनलाइन भी आप दे सकते हो। एंड मोस्ट मेजरली अगर देखा जाए ना तो वो मसूरी के अंदर ही होती है। एंड ट्रेनिंग के अंदर Java, Python, data structure, algorithm and software related चीज़ें सिखाई जाती है। एंड इसी के दौरान ऑनलाइन असेसमेंट भी होते रहते हैं, आपकी टेस्ट लेते रहते हैं कि किस तरह से आप अच्छा परफॉर्म कर रहे हो। और अगर कोई ट्रेनिंग इस टेस्ट में फेल हो जाता है तो उसको टर्मिनेशन का खतरा रहता है। अब बात करते हैं कि किन लोगों को ज़्यादा खतरा होता है। तो इन्फोसिस का कहना है कि उन्होंने उन्हीं ट्रेनर को टर्मिनेट किया है जिनका अच्छा परफॉर्मेंस नहीं था, जो अच्छे से प्रोजेक्ट सबमिट नहीं कर पा रहे थे एंड अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे थे पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में। तो अगर आप एक फ्रेशर है और आईटी सेक्टर के अंदर आना चाहते हैं तो आपको पहले से इन सब चीज़ों की तैयारी करनी होगी। तो अगर आप एक फ्रेशर है और आईटी सेक्टर में आना चाहते हैं तो आपको पहले से ये सारी चीज़ें सीख लेनी है, खास तौर पर अगर आप इन्फोसिस के अंदर जा रहे हो। अब बात करते हैं कि आईटी सेक्टर में फ्रेशर जॉब कैसे ले भाई, इतनी सारी कंपटीशन हो गया है, इस तरह से कंपनी मास ले ऑफ कर रही है, तो एक फ्रेशर का जॉब लेना बहुत डिफिकल्ट हो गया आज के टाइम पे। तो अगर आप इन्फोसिस या इसी के मिलती जुलती किसी कंपनी में जाना चाहते हो तो आपको तीन बातों का ध्यान रखना है। तो पहली बात है कि कोडिंग और डीएसए को आप अच्छे से करें, एकदम अच्छे से उसके जो भी कॉन्सेप्ट है वो क्लियर करें। ऐसा नहीं कि नौकरी मिलने के बाद हम जो हमको टाइम मिलता है उसके अंदर हम डीएसए प्रिपरेशन करेंगे, आपको पहले से वो सारी चीज़ों की प्रिपरेशन रखनी है। एंड दूसरी बात है, आप रेगुलर मॉक टेस्ट दें। बहुत सारे बच्चे होते हैं वो पढ़ते जाते पढ़ते जाते वो मॉक टेस्ट नहीं लगाते। मॉक टेस्ट मतलब क्या होता है, आपको डेमो एग्जाम देना होता है। आप अपने घर पे किसी को बोल सकते हो, आपका कोई सीनियर है, आपका कोई कलीग्स है, आप उससे बोल सकते हो कि भाई मेरा आप मॉक टेस्ट लो। तो जब आप मॉक टेस्ट देते हो ना तो आपके अंदर एक अलग ही कॉन्फिडेंस आता है, और जब आप रियल में इंटरव्यू देने जाते हो ना तो आप वहाँ पर अच्छा परफॉर्म करते हो। तो ये बेनिफिट होता है मॉक टेस्ट का। तो मॉक टेस्ट जरूर से जरूर लगाएं। एंड तीसरी बात है, किसी भी जॉब पे ना एकदम गारंटीड श्योर ना हो।
IT sector के अंदर अगर आप आए हो तो आपको हमेशा अपने आप को अपग्रेड रखना है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचना है कि आपकी पर्टिकुलर कंपनी में जॉब लग गई तो अब से वही आपके माई बाप है, तो ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। आपको अपने आप पे काम करना है, अपने आप को बेटर बनाना, अपने आप को अपग्रेड करना है। आपको बस अपनी सर्विस देनी है उस पर्टिकुलर कंपनी को, क्योंकि आज के टाइम में कंपनियां उसी को रखती है जो अच्छे परफॉर्मर्स है। लॉयल्टी वाले चीज़ गई भाड़ में, आपको अच्छा परफॉर्मर बनना है। एंड एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि क्या इन्फोसिस ने सही किया ट्रेनर के साथ? क्या इन्फोसिस को थोड़ा सा फ्लेक्सिबल रहना चाहिए था ट्रेनिंग के साथ? क्या ट्रेनिंग के बाद भी फ्रेशर को टर्मिनेट करना सही है? आपकी क्या राय है मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताएं और इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। एंड ऐसे ही अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।